प्रोर लाल इस्टन की पॉलीस का अनोखा कार्णामा चाहे साल कबल वफात पार्ण लाले शक्त के खिलाव पॉलीस टीम पर तक्षर्दूद जर्गमार बनाए जाने वाले और ड़केटी का मुकद्ध मादर्ट मुड़े की तलाश के लिए छापे भी माले जा रहे हैं एक चक जखमी हालत में गिर्फार दूसरा फरार हो गया खानफूल में जरीप मेहनत कश्का बेटा ताहाल बास्याप ना हो सका बुड़े माबाप अड़हाई साल से दर दर की ठोकने खाने पर मशबूर कहते हैं पॉलीस विताब बुन नहीं कर रही मुल्टान में पॉलीस वर्डी में मलबूस डाकू सरगरम हो गए सौजिया पलट ट्रक्स को दिन दिहार नक्डी से महरूम कर दिया इतला के बावजूद असल कानून के रिखवाले ताखीश से पहुंचे कबीरवाला के रमजान बाजारों में दुकानदारों ने मुतारिबात मन्जूर ना होने पर बाईकॉट कर दिया दुकान ने बंद होने से शेहरियों को भी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है बीचियो विहारी का तहसीर हैर्कॉार्टर स्पताल मेल्सी का दौरा सफाई का नाकिस इंतजाब लेड़ी डॉक्टर की डूटी से खाइप होने पर इज़ारे बरहमी जिमेदरान के खिलाफ पारवाई का हुक्म दे दिया गुज्ञामाला के पहलवानों ने भी इज़ की स्रीदारी के लिए बाजार का रुख कर लिया आखाडे में हरीपों को चिट करने वालों के खुटते लाची और कुटते की आस्मान चूती कीमतों ने चारों शाने चिट कर दिये बदीन के नवाही गाओं में जाली आमिल ने मा बेटे की जान ले ली आमिल के इल्म से दो खवातीन गुजश्चा तीन रोज से बेहोश पड़ी हैं जिनकी हालत भी तच्श्वीश टाक हो गई मुल्जिम मौके से फरार हो गया जैब का बात में शोहर ने खैरत के नाम पर बीवी को आशना समेश कप्ल कर दिया मुल्जिम फरार पॉलीस ने तह्किकात चूरू करती रानिपूर मिद्वियन में बिचली के नादेहिंदगान के खिलाफ नेप और सेटको की मुझसर का रवाई 13,000 कनेक्शन मुनकता कर दिये गए बदीन में बिचली की बत्तरीन लोड शेडिंग में अवाम का पारा हाई कर दिया मुझसर अपरात की हेज़ को आफिस में तोड़ पोड़ और हंगामा राई कई घंटे रोड ब्लॉक रखा मुझसर की आमद आमद है महब मुझसर की बारिशियें मामूल से ज़्यादा होने की पेशगोई अलर्ट के बावजूद पिशावर में खसता हाल इमार्टों को मरम्मत ना किया जा सका ये इमार्टें किसी भी वक्त हादसे का सबब बन सकती है और कोईटा में गुजश ररोष होने वाली तुफ़ानी बारिश इंतजामी इदारों की कारकदगी पर सवालिया निशान बन गई नकासियाब ना होने से कोईटा किसकर के नदी नालों का बंसर पेश करती रही सिवर अस्पिताल के कई वाट्स में भी बारिश का पानी दाखिल हो गया हेडलाइन साफ जान चुके हैं सबसे पहले खबरें शामिल करेंगे सूबा पंजाब से करोर लाल इसन की पॉलीस का अनोखा कारनामा 6 साल बाद वफात पाने वाले शक्स के खिलाफ पॉलीस टीम पर तशद्द्द यर गमार बनाए जाने और ड़केटी करने का मुकद्दमा दर्ज कर दिया गया मुड़े की तलाश के लिए च्छापे भी मारे जा रहे हैं थाना करोर की पॉलीस की जानी से असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर गुल मुहम्मद की मुद्यत में थाना करोर लाल इसन में 24 साल कबल वफात पा जाने वाले 28 साला दोजवान जुलिफकार पर मुकद्दमा दर्च किया गया है एले खाना के मताबिक जुलिफकार नामी नौजवान जून 2010 में वफात पा गया था जिसका डेथ सर्टिफकेट भी मौशूद है F.I.R. के मताबिक मुलिफकार तहरीक इनसाफ के M.P.A. अबजलमदीत नियाजी के पास बतौर गन मैं काम करता था जिसने M.P.A. के डेरे के करीब पुलीस रेड के दुरान सरकारी एहलकारों को असलिह के जोर पर यर्गमार बनाया और उन से ना सिर्फ असलिहा चीना बलके डेकेटी का इत्तकाब करते हुए समाथ भी चीन लिया पुलीस थाना करोड लालीसन की जानिब से मतवफी मलजीम जलिफकार समय निगत की गिरफतारी के लिए चापे भी मारे जा रहे हैं बहावत पूर में मुबईना पुलीस मुकाबले में एक डाकू जखमी हालत में गिरफतार जबके दूसरा फरार हो गया बहावत पूर बुलबग ठोट पर वाके यूटिलेटी स्टोर से दो नामालू मुसल्ठ डाकू असलेह के जोर पर अढ़ाई लाक रुपे लूट कर फरार हो रहे थे के पॉलीस से सामना हो गया पॉलीस और डाकू के दर्मيान मुबयना फाइरिंग के तबातले में जखमी होने वाला एक डाकू गिरफतार जबके दूसरा फरार हो गया जखमी होने वाले डाकू को विक्टोरिया स्पतार मुनत्खिल कर दिया गया जबके दूसरे की तलाश चारी है मुल्क भर में इदुल फितर की तैयारिया अरूच पर हैं मगर खानपूर के नवाही इलाके में रहाइश पजीर एक ऐसा खानदान भी है जो पॉलिस की रुआती बेहिसी के सबब आने वाले इद पर खुशिया मनाने की बजाए मातम करा है खानपूर के नवाही इलाके के रहाइशी मेहनत कश मुनीर इहमत के 15 साला बेटे को 28 साल कब लिगवा किया गया लेकिन पुलिस की जानिब से ताहाल कोई कारवाई नहीं की गई बुडी माँ और बेहनों का भाई की जुदाई में रो रो कर बुरा हाल है बुडे बाप का कहना था के रहाइश साल कबल उसके बेटे को रियाज और उसके साथी रोदगार का जहांसा दे कर साथ ले गए और फिर उसे कैद कर दिया और अब उनसे तावान का मतालिबा कर रहे हैं उनका कहना था कि आरपियो बहावलपूर के हुकम के बावजूद पुलिस मुलजिवान के खिलाफ कारवाई नहीं कर रही गमजदा खानदान ने कहा के पहले ही चार इदें अपने लखते जिगर के वगएर गुजारी हैं अब जूँ जूँ आईद करीब आ रही हैं उनके घर में मातम का समा बनता जा रहा है घरीब खानदान ने वजीर आला पंजाब और आईजी पंजाब पुलिस से मतारिबा किया कि उनके बेचे को फौरी बाजियाब करवाया जाए ताके वो खुश औ खुरम अपनी एद मना सकें महबत नामिली पर मौत ने गले लगा लिया फालिया में पसंद की शादी ना होने पर प्रेमी जोड़े ने नहर में चलांग लगा दी और जिंदगी का खात्मा कर दिया लाशें ताहाल ना मिल सकी फालिया के नवाहिगाओं पिंडी लाला के रहाशी 22 साला सुफ्यान और 20 साला अधीबा शादी करना चाहते थे लेकिन दोनों के वालिदें इस फैसले पर रजमन ना थे तमाम तर कोशिशें भी कामजाप ना हो सकी नाकाम होने के बाद दोनों ने इंतहाई कदम उठाने का फैसला किया और नहर आर क्यू में चलांग लगा कर खुदकुशी कर ली रेस्ट्यू के मताबक उन दोनों की लाशों की तालाश चारी है पाने के तेज बाहाओ के बाइस लाशे मिलने में मुश्किलात का सामना है मंडी बाहुदीन की तहसील मलिक वाल में चाहिदात के तनासे पर मुखालिफीन ने इंटो के वार करके 40 साला शक्स हो कतल कर दिया मुख्यमान मौके से फ्रार हो गए मलिक वाल के इलाका रुकुन में मुख्यम वली मुख्यमान का अपने रिष्टेदार मक्तूल जफर अकबाल के साथ चाहिदात का तनासा था मक्तूल जफर अकबाल अपना नया मकान तामीर करवा रहा था कि वली मुख्यमान ने अपने दो साथियों के हमरा उस पर हमला कर दिया और इंटे मार मार कर उसे कतल कर दिया मुल्जिम वार्दात के बाद फरार हो गया पुलीस थाना गोश्रा ने मक्तूल की बेवा की दर्खास पर वली मुहम्मद समेट तीन मुल्जिमान के खिलाफ मुकद्दमा दर्ज कर लिया है जब कि लाश पोस्माटम के लिए टी एच की अस्पताल मुन्तखिल कर दी गई है जहां पोस्माटम के बाद लाश को वरसा के हवाले कर दिया चायका मुल्जिमान में पुलीस वर्दी में मलबूस डाकू सरगरम होगे सौदिया पलट शक्स को दिन दिहारे नकदी से महरूम कर दिया सौदिया में मेहनत मज़ूरी करने वाला रहीम यारखान का रहाशी सकलैन मुल्तान एरपोर्ट से वापिस घर जा रहा था कि पुराना शुदाबात रोड पर पुलीस की वर्दी पहने दो डाकों ने रोक लिया और चेकिंग के बहाने 15,000 रियाल लूट कर अफरार हो गए मतासरा शक्स ने पुलीस को इतला दी लेकिन असल कानून के रखवाले हस्ब रवाय ताखीर से पहुंचे सकलैन ने वरसा के हमराग कई घंटे तक एहतजाजी मुझारा किया ताहम पुलीस की यकिन दहाने के बाद मुझारीन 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 हो गए जरवाला में पीजा के शुकीन 11 अफराद अस्पताल पहुंच गए हालत खत्रे से बाहिर है जरवाला में मुकामी मोटर साइकल शोरूम के मुलाजमीन ने पिजा शॉक से पिजा मगवाया जिसे खाने के फौरी बाद शोरूम के तमाम 11 मुलाजमीन की हालत खेर हो गई एहले लाका ने फौरी तोर पर इसक्यू एहलकारों को इतला दी जिसके बात तमाम अफराद को फौरी तिबी अमदात के लिए तेसील हैड़कौरर इसबताल मनतकिल किया गया जहां उन्हें तिबी अमदाद दी जा रही है अस्पितार ज्राय के मताबिक तमाम मतासरा अफराद की हालत खत्रे से बाहिए है तमाम मरीजों को जल्द फारिग कर दिया जाएगा मुल्तान में जिरे तामीर फ्रेक्टरी की च्छत गिरने से साथ मजदूर शड़ीद जखमी हो गए जिने अस्पताल मुन्तकिल कर दिया किया है मुल्तान के नवाही लाके में जिरे तामीर काल मनत्किल कर दिया गया है हादसे की इतला मिलने पर एसक्यू एहलकारों ने फौरी कारवाई अमर में लाते हुए तमाम मज़़ूरों को बाहिफाज़त मलबे से निकाल लिया चन्योट से खबर है चन्योट के डी एच्क्यू में जेब तराश्ट रंगी हाथों पकड़ा गया अवाम ने पहले तो खूब दुर्गत बनाई और फिर पॉलिस के हवाले कर दिया इस हवाले से मसी तफ्सिला चांते हैं नमाइंदा वक्यूथ मुस्तिफा बासिस से मुस्तिफा बासिस ये बताईगा ये वाक्या कैसे पेश आया और ये तराश्ट कैसी हवाम के हथ्टे चड़ गया जी बिल्कुल डिस्ट्रेक हैड़ कौर्टर में नर्सिंग आस्टिल में अबु सुफ्यान नामी शक्स दाखल हुआ जिसने ताले तोड कर नर्सिस के कपड़े जूटे रकम और किम्ती समान कटे कर लिए जिसको एक नर्सिंग ने देखकर शोर मचा दिया उसी वक्त शेहरी और मरीजों के लवायतीन कटे हो गए और उसको पड़कर हस्पताल की स्कूर्टिक के हवाले कर दिया अवाम और गार्ज ने पहले तो खूब उसकी ठुकाई की और बाद में पुलीस के हवाले कर दिया जिसके खिलाब स्योजी का मुकदमा दाज कर लिया गया है जी शुक्रिया मुस्तफा बास्ट आपने प्रेट किया अभी आपको लिए चलते हैं लहूर जहांबर तहरीक इनसाफ के रहनुमा अलीम खान मेडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं कोई काम यह लोग करते रहेंगे क्या कहा है वो सुनने और यह अलीम खान नहीं कह रहा है यह हाई कोट कह रही है When ECP refused jurisdiction over the main issue then no order was passed as there is no order therefore neither any violation nor any act of petition hampering process of justice was committed by the petitioner Court is of the opinion that election commission of Pakistan was not only conducting the proceeding unlawfully but also acted in haste on presumption मतलब यह खास तोर पर उन्होंने पूछा कि यह यह जो लगातार प्रोसीटिंग चार रही थी यह यह क्यों चलाई जा रही थी यह बगएर वक्षे के जो काम चलाया जा रहा था इसके पीछे कौन है यह कौन करवा रहा है इसके पीछे और जब वो अलेक्शन कमिशन ने मेरी में एप्लिकेशन के उपर जब सुना ही नहीं मुझे जब उसके उपर कारवाई कोई नहीं हुई तो उनको किस तरह पता लग गया कि 2000 एफ़ी डेविड में से 180 एफ़ी डेविड जो थे वो जाली है इनको कैसे इलहाम हुआ जजजों को ये जो चार लोग थे ये बता सकते हैं कि इनको किस तरह बताया था ये फाइल में से खुद ही ने कल लिकल किया है हलफ ना में बता रहे थे कि हम जाली है हम जाली है शरम आती है ऐसे ये जजज है अगर अलेक्शन कमिशन इस तरह का होगा ये क्या मुलक है ये क्या जमूरियत है ये किस बात के उपर हम डिमाक्रिसी डिमाक्रिसी के ये जमूरियत है आप अगर अलेक्शन पहले से ही तियार करके अलेक्शन का रिजल्ट बना के और फिर एलेक्शन कराएंगे तो बताएं इस मुल्क में जमूरियत कितनी दे रहेगी ये क्या ऐसे जमूरियत रह सकती है इसाथ रहनमा अलीम खान लाहुट में प्रेस कानफरंस कर रहे थे उनका एक हैना था कि हाई कोड का फैसला दरबारियों के मूँ पर तमाचा है खबरों के सिल्से को आगे बढ़ाते हुए आपको बता हैं कि दुनिया भर की तरहां भावेपूर में भी माहे रमज़ान के आकरी अश्रे में ताक रातों की तलाश में फर्जन्दान इसलाम इतकाफ में बैठ चुके हैं और अल्ला ताला के हज़ूर सज्दा जिर हैं माहे सियाम में ताक रातों को तलाश करने वालों का इहवाल बता रही है वक्त नूस के नमाइदे चौहदरी मरतजा अपनी इस रिपोर्ट में इतकाफ शार इसलाम में नहायत एहमित का हामिल है नβी करीम ﷺ ने इसके बारे में जो वहीद और बिशारतें दी हैं वो एहली आने इसलाम के लिए बहुत मुबारिक है रमजानल मुबारिक के आकरी एश्रे में पूरी दुनिया में मुस्लमन आने इसलाम इतकाफ का इतमाम करते हैं क्योंकि रमजानलमबारिक का आखरी अश्रा निजात का है तो इस अश्रा में क्यामलमेल के जरीए अल्ला का कुर्ब हासिल करना और मगफिरत इलाही का फैद हासिल करना इतकाफ जैसे अमल से ही मुम्किन है अतकाफ दरसल इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि ताक रातों की तलाश और लेलत अल्कदर और दुनिया के तमाम कामों से हट कर सिर्फ अल्ला-तला की अबादत के लिए बढ़ जाता है اللہ کے نیک بندے اتقاف کے ذریعے نجات اور مغفرت اور توبہ استغفار کے عمل سے ہمارے معاشرے پر پڑھنے والی ہر اس چیز کو ٹال دیتے ہیں جو ہمارے لیے وبال کا باعث بنے اللہ کے ذکر میں مشہور یہ بندے رمضان المبارک میں اتقاف کے ذریعے عبادات کا ایک عملی حسن پیش کرتے ہیں چودری مرتضہ وقت نیوز بہاول پہ کبیر والا سے خبر ہے کبیر والا کی رمضان فازاروں میں دکانداروں نے مطالبات پورے نہ ہونے پر بائیک آٹ کر دیا ہے اور دکانیں بند کر دی ہیں ہرٹال کے باعث عوام کو سکت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے اس حوالے سے مسیح تفصیلہ چاندتے ہیں نمائندہ وقت نیوز شیخ ازگر سے شیخ ازگر یہ بتائیے گا کہ ہرٹال کی وجہ کیا ہے اور کیا زلین قضامے کے جانب سے کوئی دمات کیے گئے ہیں اس موقع پر یہ بھی تو پنجاب میں رمضان بزاروں میں عوام کو رحیف دینے کے لیے سستے اشار قربے نوش کے اسٹار لگائے گئے ہیں رمضان بزاروں نے لگائے گئے سبزی اور پھروں کے اسٹار جہاں انتظامیہ نے ریٹ اوپر مارکر سے 20 سے 25 سبت تیوہ تک کم دیئے ہیں سبزی اور پھروں اسٹار مارکہ نے انتظامیہ سے مناسر ریٹ نہ ہونے پر شکایت تھی مگر ان کی کوئی شنوائی نہ ہوئی جس پر دکان داروں نے احسیجائجن رمضان بزار کا بائیک آٹ کر دیئے اور پھروں اور سبزیوں کے اسٹار بند کر دیئے اور انتظامیہ سے خلاف احسیجائج کی اور نارے لگائے ان دکان داروں کا کہنا ہے کہ یہ سبزی اور پھروں کے دور ریٹ ہیں جو ہماری منڈی ہیں سبزی جانسی اخریداری کرتے ہیں وہاں سے ان کو 20 سے 25 سبت کے ریٹ کا فرق ہے ان کا گانہ ہے کہ ہمیں 20 سے 25 سبت جو ہے مقصان ہوتا ہے یہاں یہ اس ریٹ پر بیٹنے سے شکریہ شیخ صدر آپ نے اپڈیٹ کیا اب یہاں کو بتائیں کہ گجرانوالا کے پہلوانوں نے بھی عید کی صداری کے لیے باسار کا رکھ کر لیا اکھاڑے میں حریفوں کو چت کرنے والوں کو کرتے لاچے اور خسے کی آسمان کو چھوٹی قیمتوں نے چاروں شانے چت کر دیا رنگ برنگے کرتے لاچے پہن کر گر سے اٹھائے گجرانوالا کے یہ پہلوان کسی دنگل کے لیے نہیں بلکہ عید کی شوپنگ کارمان دل میں لے کر سیٹلائٹ آن مارکٹ پہنچے انہیں تلاش ہیں خوبصورت کرتے لاچے اور خسے کی جس کے لیے یہ پہلوان ایک کے بعد دوسری دکان کا رخ کر رہے ہیں پہلوانوں کی انوکھے انداز میں شوپنگ شہریوں اور دکانداروں کے لیے توجہوں کا مرکز بنی رہی بڑھائی والے کرتے اور رنگین لاچے کی خریداری دکانداروں کے منمانے ریٹس کے باعث ان بھاری بھرکم پہلوانوں کی جے پر بھی خاصی بھاری رہی بھاؤں میں دکاندار اکھاڑے کے شیروں کو چار اور شانے چیت کرنے میں کامیاب رہے پہلوانوں کے لیے سب سے اچھا لباہ جو ہے وہ کٹھتا اور نیچے لاچا ہوتا ہے یہ جو بڑے خوبصورت اس دکان کے کٹھتے بھی ہمیں بہت پسند آئے ہیں کٹھتے پہن کے نکلتے ہیں اپنے دوستوں گیاں پہلوانوں کا کہنا ہے کہ کرتا لاچا ان کا پسندیدہ لباس ہے جس کی خریداری کے لیے وہ دوست پہلوانوں کے ہمراہ مارکٹ آئے ہیں دکانداروں نے منمانی قیمتیں تو وصول کی لیکن شوک کا کوئی مول نہیں ہوتا عید پر وہ رنگین کرتا اور لاچا زیب تند کر کے عید کی خوشیاں منائیں گے فیصلہ بات میں اندرونے شہر کو سمندری روٹ اور ستیانہ روٹ سے ملانے والا واحد جی ٹی ایس پل ٹوٹ فوٹ کا شکار ہو چکا ہے انتظامے کے لاپرواہی اور غفلت نے شہریوں کی زندگی خطرے میں ڈال دی ہے فیصلہ بات میں اندرونے شہر کو سمندری روٹ اور ستیانہ روٹ سے ملانے والا واحد جی ٹی ایس پل ٹوٹ فوٹ کا شکار ہے متعتد بیم کھوکلے ہو چکے ہیں जिससे आइंदा सरीया बाहर निकल रहा है इन भीमों के खस्ता हाथ होने से जी टीएस पुल किसी भी वक्त किसी बड़े हाथ से का सबब बन सकता है यही नहीं बलके पुल के एंड नीचे कई मकामात से उसकी बुन्यादें भी तूट फूट का शिकार है उदर पुल के नीचे से गुजरने वाली जीरे तामीज सड़क की खुदाई का मलबा और सड़क तच्ची होने के बाइस मामूली होने वाली बारशों से रास्ता कीचर में तब्रीद हो जाता है जिसकी नतीजे में रहकीरों को भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है शेहरियों ने जले होकुमत से मतारिबा किया है कि जीटियस पुल्प की खस्ताहाली और तूट फूट का नोटिस लिया चाए राजनपूल में मौनसून की पहली बारिश के साथ थी जले इंतिजामे की दानिब से क्या हिफाज़ती इंतिजामात देखने में आ रहे हैं जी हमें इस वक्त राजनपूर के नवाही लाका मौज़ा सोनवा में मौजूद हैं जहां सहलावी पानी ने जो ऐसे हैं को एकर फसल को मुतासर किया है और इसमें मौतद्द मकानात भी सलावी पानी की जाद में आ गए हैं अभी कोई सुलिमान पर कल जो थोड़ी सी बारश हुई है ये उसके सिलसले में फौरी तोर पर सहलाव इन इन इलाकों में आ गया है जैसा कि अगर फौर कास्ट की जा रही है में एकमा मौसिमियाद की जानब से कि इस बार ज्यादा बारश होंगी तो अगर उसी हिसाब से बारश होई तो लगता है कि ये पूरा इलाका जो सफायास्ती से ही मिट जाएंगे ये भी बताता चलूँ के हालिया बजट में जो पंजाब का बजट हुआ था उसमें सहलाव के नाम पे जो कोई इनके लिए कोई फंड बगर नहीं रखे गए जबके सलसल राजन पूर जो है वो सहलावी पानी की जद में आकर सैंडवेच बना हुआ है एक जानब से रिवराइन फलाड आता है तो दूसरी जानब से हिल्टोरेंटर्स को हिट करता है और यहां पे जो मिकामी लोग है वो भी ये बता रहे हैं कि अभी तक सरकारी ताउर पर इस इलागे करना ही किसी ने विजट किया है यह थोड़ी सी बारशे कर इतना रुकसान कर रहे है तो मुझीद बारशे ने के लिए कैसी तबाही का बाइस बनेगी शुक्रिया मुझाहिद हुसैन अपने अपडेट किया खबरों के सिलसे को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे चालकोर्ट की शालकोर्ट इंटरनेशनल एरपोर्ट को जाने वाली रोड इंतजामिया की नाहिली के बाइस खस्ताहाली का शिकार है हजारों लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है मजीद जानने के लिए देखती हैं शालकोर्ट से वक्ति में उसके नमाइंदा मिया नईम इकबाल की ये रिपोर्ट गोदपोर्ट से शुरू होने वाली 10 किलो मीटर लंबी एरपोर्ट रोड 20 सालों से तूटपूर्ट का शिकार है तमीरो मरमत ना होने की वज़े से इस रोड़ पर जगा जगा गड़े पड़े हैं और गंदा पाने भी खड़ा है रोड की नए सिरे से तमीर के करोन रुपे की लागत वाले दरजनों मनसूबे सिर्फ कागजी कारवाई तक ही मदूद रहे हैं एरपोर्ट रोड से दरजनों दिहाद के हजारो अफराद रोजाना गुजरते हैं जिने मुश्किलात का सामना है इस मामला पर हकोमत और उसके अदारे भी खमोश हैं साड़े तीन रुपे की लागत से तमीर होने वाले इंटरनेशनल एरपोर्ट के रोड की तमीर कर दी जाए तो हजारो शहरियों को फाइदा होगा गौद पोर्ट से शुरू होने वाली ये रोड इस वज़़ा से भी एहमियत की आमल है कि यहां सेयल कोड इंटरनेशनल एरपोर्ट के लावा टैनरी जोन भी काइम है लेकिन रोड की हालत इंतहाई खिस्ता होने की वएसे हजारो लोगों को परिशानी का सैमना है कैमरामैन मुहमद नवीद के साथ मिया नाईम इकबाल वक्त न्यू सेयल कोड डीसियो वहारी ने अचानक तहसील हैड़कौर्टर मैलसी का दोरा किया और लेडी डॉक्टर के खैर हासिर होने पर इंतजामिया ने गलत बियानी की जिस पर डीसियो ने कारवाई का हुकम दे दिया हकूमते पंजाब के विजन के एन मताबक अवाम को सहुलियत फराम करने के लिए डीसियो विहारी अली अकबर भटी के जिला बार में सरकारी हस्पतालों के चानक दोरे काबले तहसीन है इसी विजन के तहट डीसियो विहाडी अली अकबर भटी रमजान मजार मैलसी का मौईना करने के बाद हवामी शकायत पर तहसील हैड़कौाटर हस्पताल मैलसी जा पहुंचे हैमर्जन्सी में डाक्टर यासर डिव्टी पर मजूद था गैनी वार्ड और चिल्डन वार्ड के मौईना के दुरान डीसियो ने लेडी डाक्टर के बारे में द्रेफ्ट किया तो डाक्टर यासर ने बताया के लेडी डाक्टर शाजिया लेबर रूम में किसी मरीजा की डिलिवरी में मसरूफ है जब DCO चेक करने पहुंचे तो लेबर रूम को ताला लगा हुआ था DCO ने गल्ब दियानी पर डाक्टर यासर की संज़च करते हुए डाक्टर कारवाई का हुकम दिया जबके लिडी डाक्टर शादिया की गैर हादरी पर कारवाई का हुकम दिया DCO ने वार्ज में जाकर एड करडिशन भी चेक किये जो बंद पाए गए वार्ज में मुरीज गर्मी से बेहाल थे जबके सफाई की सूरतेल भी नाकस थी DCO ने कहा कि पंजाब हकूमत अवाम के लिए जो सूलिया दे रही है इसके समरात अवाम तक पंचाना हमारी जुमादारी है सुबस ने से भी खबरें शामिल करेंगे लेकिन इस प्रेक के बाद आप वक्त दियूज के साथ रही है शेरमिती अमरू के हालत बिगड़ने पर उसे इलाज के लिए जे कुमार नामी आमिल के पास ले जाया गया मगर दुराने अमल वो जामभग हो गई खातुन की वफात के दो रोस बाद मतवफिया की दो बेटियों की हालत भी बिगड़ गई तो उसका बड़ा बेटा उन्हें भी इलाज के लिए आमिल के पास ले गया मंतर पढ़ने के दुरान तीनों बेहन भाई बेहोश हो गए और इसी दुरान नौचमान जामभग हो गया जबके दोनों खवातीन को ताहार होश्ट नहीं आया और उनकी हालत भी तश्वीशनाक है जैबकाबाद में गैरत के नाम पर खातून समेट दो अफराद को कतल कर दिया गया वारदात के बाद मुल्जिम फरार हो गया वाके के बाद पॉलिस मौके पर पहुंच गई और लाशें पोस्मार्टन के लिए इस्पताल मनतकिल कर दी पॉलिस के मताबिक मुल्जिम के गिरफतारे के लिए इलाके की नाकाबंदी कर दी गई है मुल्जिम को जल्द गिरफतार कर लेंगे कतल की तमाम पहलों पर तक्तिश शुरू करती गई है लारकाना के करीब नसीराबाद में दो माह कबल होने वाले दोहरे कतल ने नया रुख इक्तियार कर लिया मक्तूला औरत इर्शाथ खातून और उसकी बेटी को दो माह पहले कतल किया गया था जिसका मुकद्दमा अनायत अली उम्रानी की मुद्धियत में नौ अफराद के खिलाफ दर्च किया गया था जिस पर जवाबदारों ने सहत जुर्म से इंकार किया था डियाईजी लाड़काना ने वाकिका नोटिस लेते हुए एस पी हेड़कॉार्टर तोकीर नईम की सरप्राही में जांच टीम तश्कील दी जिसने असल जवाबदार इर्शाथ अली को गिरफतार कर लिया मल्जिम ने इतराफे जर्म करते हुए बताया कि इसने मक्तूला के भाई के कहने पर पांट साथियों की मदद से दो कतल किये जिन को बात में स्चाहकारी का नाम दिया किया दूसरी जानब इलाका मकीनों ने पॉलिस की कारकड़गी पर खुशी का इधार किया रानिपूर में बिचली के नादे हिंदगान के खिलाफ करेक्टाउंट का सिल्सला चाहरी है नैप एसिस्टन डारेक्टर इम्तियास एहमद और सबको के खिलाफ स्टीफ इंजिनियर अब्दलहमीद शेकी जेरे निग्रानी रानिपूर्ट वियन में बिचली नादे हिंदगान के खिलाफ कारवाई की गई इस रौन 13,000 कनक्शन मुनकता कर दिये गए जो के 35,000,000 के नादे हिंदगान थे इस मौके पर नैप एसिसेंट डारेक्टर इम्तियास एहमद ने मीडिया को बताया कि मुच्तर का कारवाई इन बास सर अफराद के खिलाफ की जा रही है जो बिचली तो इस्तिमाल करते हैं मगर बिल अदा नहीं करते उन्होंने बताया के हर नादेहिंदा के खिलाफ बिला तफरीक कारवाई होगी बिच्चा में मटियारी के करीब मोटर साइकल छीनने वाले गरोह के तीन अरकान को गिरफ़तार कर लिया गया मलजिमान के कपसे से छीनी गई 29 मोटर साइकलें भी बरामत कर ली गई है S.S.P. मटियारी जफर इकबाल ने अपने दफ्तर में प्रेस कांफरंस करते हुए बताया कि जिला मटियारी में मोटर साइकलें छीनने वाले गरोह के तीन अरकान को हाला पॉलिस ने गरफ़तार कर लिया है मर्जिमान के कपसे से मुक्तिफ इलाकों से छीने गए 19 मोटर साइकल भी बरामत कर लिया गए है उनका कहना था कि तफ्तीश के दौरान गरफ़तार मर्जिमान की निशान दही पर मजीज साथियों को भी जल्द गरफ़तार कर लिया चाहेगा तंडू लाजार में शहरा पर खुले मेंध होल हादिसात का सबब बनने लगे हैं शहरियों ने साइंस सरकार का पुतला बना कर खुले गटर के बीच में डंडे के सहारे पर लटका दिया और फिर उस पर लिख दिया कि एड के मौकर पर ये है अवाम के लिए तोफ़ा और शेहजियों के एक खहना था कहजाती तदाबिश करने के लिए निशानी के तौर पर साइंग का पतला बना कर लटकाया है उनका कहना था कि बारहा इंतिजामें कोई सुर्टहाल के बारे में अगाह कर चुके हैं लेकिन किसी के कान पर जून तक नहीं रिंग दी उन्होंने कहा कि गट्रों के धकन गायब होने की वज़ा से आई रोज ट्राफिक हादसात में कीमती इंसाने जाने जाया हो जाती है बदीन में बिजली की बत्तरीन लोड शेडिंग ने अवाम का पारा हाई कर दिया अवाम ने हैसको आफिस में तोर खोर की और कई घंटे तक रोड ब्लॉक किये रखा बदीन में लोड शेडिंग के सताय अवाम का सबर जवाब दे गया शदीद गर्मी और रोजे में भी लोगों की बड़ी तादाद सड़कों पर आ गई और हैसको दफ्तर के सामने एहतजाज किया मुश्तिल मुजाहिरीन हैसको दफ्तर में घुस गए तोर फोर की इस दोरान इंतजामिया ने कई बार मुजाहिरात की भी कोशिश की जिसमें काम्या भी न मिल सकी मुजाहिरीन ने दफ्तर के सामने सड़क भी कई घंटे तक ब्लॉक किये रखी मुजाहिरीन का कहना था कि जिले भर में बिजली की लॉट शेडिंग बढ़ा दी गई है जिससे रोज़ेदारों को शदीद मुश्किलात का सामना है उन्होंने कहा कि बिजली की बंदिश का दौरानिया कम ना किया गया तो एहतजाज मजीद सक्त कर दिया जाएगा खैरपूर डॉक्टर अता मुहमद हामी लाइबरेरी की तामीर के नाम पर सुभाई तामीर तरकी के इंजिनियर ने ठेकेदार से मिली भगत करके लाक रुपे हड़प कर लिये हैं वजरियालासिंद के शहर में करप्शन अरूश पर पहुंच चुकी है रमामा डॉक्टर अता मुहमद हामी लाइबरेरी के तामीराती काम के लिए 27 लाक रुपे मालियत का टेंडर चारी कराया गया टेंडर चारी होने के बाद महकमे बिल्दिंग के इंजीनियर ने ठेकेदार जहिर ज़भी जवानी से लाक रुपे मुबईना रिश्वत लेकर उसे टेंडर चारी कर दिया जबके लाइबरेरी में तामीरासी काम की गुझाइश ना होने की वज़ा से लाइबरेरी के अंदर के रास्ते और लॉन की जमीन पर एक दिवार खड़ी करके एक साल कबल बनाए गए दो कमरों की पिमाईश और चूना पोशी करके नए जारी होने वाले टेंडर के बिल में दिखाकर 27 लाक रुपे हड़प कर लिये गए हैं लाका मकीनों ने डीची नैप सिंथ से मतालिबा किया है कि रिकार्ड करप्शन की आला सता तहकीकात करा के जिम्यदरान के खिलाफ सक्त कानूनी कारवाई की जाए लारकाना में पॉलिस एहलकार के हाथों बदफेली का शिकार होने वाले नوجوان को तहार इंसाफ ना मिल सका सहाफियों को बताया कि मशकूरा पॉलिस एहलकार की जानिप से अपने बीगर सास्यों के हमरा रहासा की याँ जा रहा है उन्हें बताया के जलें इंतिजामे की जानिपर कुर्बان गोपांग के खिलाफ कारवाई के वजिर दाखला सुहिल अन्वर्सयाल के हिकामात पर भी हवा में उड़ा दिये गए हैं वजिर दाखला ने कुर्बान गोपांग को नौकरी सिफारी करने के हिकामात जारी किये थे और अब आपको बताएं कि हैदराबाद की चूड़िया मिल्क भर में अपनी मन्तफरिद पहचान रखती है खास महारत से तैयार होने वाली चूड़िया खूबसूरत रंग और दीदा सेब डिजाइन के बाइस अपनी मिसाल आप हैं बसी चानते हैं इस रिपोर्ट में हैदर अबाद शेहर को दीगर अशिया के साथ साथ चूड़िया बनाने में भी खास एहनी अथासिल है यहां के कारीगर अपनी खास महारत का इस्टेमाल करते हुए चूड़िया तैयार करते हैं सबसे पहले कांच को भट्टियों में खास महारत से पिगलाया जाता है और फिर बाद में मुक्तलिब डिजाइन तैयार किये जाते हैं इसके बाद उन पर रंगो रोगन करके तैयार किया जाता है इसके बाद इन चूडियों को मुल्क के मुक्तलिस मार्कीटों में मुन्तकिल किया जाता है इदर फितर करीब आते ही कारीगरों के काम में इजाफा भी होता है और ये कारीगर दिन रात मेहनत में मसरूफ रहते हैं दुकानदारों का कहना है कि ज्यादतर काम और्डर पर किया जाता है इसलिए नमदानलमबारक के आफ़ी अश्रे में काम बढ़ जाता है एदर आबाद की चूडियां मुल्क भर में मशूर है जीदाजेब डेजाइन्स और अर्जा नर्क होने की वज़े से एद के मा का पचूडियों की फरोग में बहुत जादा इदाफा होता है बदीन में महगाई के सताई अवाम ने एद की सीदाली के लिए बच्चत पचारों का रुख कर लिया है महंगाई के बास अब एद की सीधारी भी मत्तवस्त और निचले तपके के बस से बाहर दिखाए दे रही है बदीन में अवाम माहे रमाजान में आने वाले महंगाई के तूफान से संभरे ही नहीं थे के इदुल फितर करीब आते ही महंगाई के एक और तूफान ने उनकी कमर तोड़ कर रख दी शेहरियों ने मीठी ईद ठीकी होती देखकर ईद की खरीदारी के लिए बच्छत बाजारों का रुख किया बच्छत बाजारों में कपड़े जूते मसुई जेवरात और मेक अप का समान बाजार से सबस्ते दामों दस्पयाब है जबके खवातीन और बच्छों के जरूरियाद की दीगर अश्या भी आम मार्केट से कम निर्खों में दस्पयाब है इन बच्छत बाजारों में खरीदारों और बिल्खसूस खवातीन का हुजूम उबडाया है गर्मी और रमजान के बावजूद खवातीन खरीदारी इसकी खरीदारी कर्सी दिखाई देती है लोगों का कहना है कि महंगाई के इस दौर में जहां आम अफराद के लिए दो वक्त का खाना खाना भी वो हाल है वहाँ ये बच्छत बाजार उनकी ईद के खुशियों और खाहिशात की तक्मील का सबब बन गए है और अब कुछ खबरें शामिल करेंगे हैबर फक्तूखा से मौनसून की आमद आमद है महकमे मुस्मियात ने बारशिये मामूल से ज्यादा होने की पेशकोई की है लेकिन पिशावर में महकमे मुस्मियात के अलर्ट जारी करने के बावजूद खस्ताहाल इमार्तों को मरम्मत नहीं किया गया ये इमार्तें किसी भी वक्त हादिसे का सबब बन सकती हैं मेकमा मुस्मियात के मुताबिक मौनसोंट की हवाएं पाकिस्तान में दाखिल हो रही है और इस सीजन में बारिशें भी मामूल से 20 पीसद ज्यादा होंगी लेकिन हकुमत की जानिब से इंतहाई खस्ताहाल और मखदूश इमारतों की तरफ कोई तबाच्जों नहीं दी गई जो किसी भी वक्त जमीन बोस हो सकती है सरकारी रिकॉर्ट के मताबिक अंदरून शेहर में 500 से जाइद ऐसी कदीम इमारते मौजूद हैं जिनके मौन सौन बारिशों के दोरान मौनहदिम होने का खच्चा है गुजिशता साल भी बारिशों और जलजले से मतादित कदीम इमारतें जमी बॉस हो गई थी जिन में बॉली वुट के राज कपूर और जलीफ कुमार की हवेली भी शामिल थी जले हुकुमत ने तकरीबन दस साल कबल तीन सोग करीब बॉसीदा मकानाथ खाली करने के लिए नोटिसिस तो जारी कर दिये लेकिन इन इमारतों में रहाइश पजीर अफराद मकानाथ चोड़ने को तयार नहीं अंदरून शेहर वाकि कदीम इमारतें मतरो का वक्फ इमलाग बॉट की मल्कियत हैं जिनकी दुबारत तामीर या मुरम्मत के लिए मकीनों को मतलिका महकमे के एनोसी की जरूरत होती है जिसके लिए लोगों को कई कई माह दफातर के चक्कर लगाना पड़ते हैं अगर मतरो का वक्फ इमलाग बॉट एनोसी का हसूल आसान बना दे तो खस्ताहाल इमारतों की तामीरों मुरम्मत की जा सकती है और अब रुख करेंगे बलोचिस्तान का कोईटा में गुजश्ता रोज होने वाली तुफाहनी बारिश इंतजामी इदादों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान बन गई है नकासिया आप ना होने से कोईटा की सड़के नदी नालों का मंज़र पेश करती नहीं सिवल अस्पताल की कई वार्ट में भी बारिश का पानी दाखिल हो गया सुभाई दार रुखुमत कोईचा में गुजश्ता रोज होने वानी तूफानी बारिश से निशामिया के दामों की कले खुल गई डेड़ घंटा होने वाली बारिश से शेहर की सड़के नदी नालों में तबदील हो गई बारिश के बाइस मुक्तलिफ हादिसात में तीन कीमती जाने भी जाया हो गई जबके पंदरा अफराद सख्वी हुए सिवल अस्पताल और बॉलान मेडिकल कॉमपलेक्स के कई वार्ड में बारिश का पानी दाखिल हो गया पानी के साथ आने वाली गंदगी और कीचर के बाइस वार्ड में साफन फैल रहा है मेकमाई मौसमियात ने कोईटा और गिर्दो नवा में आज भी शदीद बारिश की पेश कोई की है दूसरी जाने पीडियामे ने बारिशों के पेशे नजर क्राइस मैनेजमेंट सेल काइम कर दिया है कराची से खैबरता की खबरों में अब तक के लिए इतना ही मसीद खबरों और अप्लेट्स के लिए वक्त नियूज के साथ रही है ट्रिप्लिट प्लस दो रिफ्रिजरेटर्स की गुझाईश वाला ट्रिप्लिट प्लस वेव्ज नाम ही काफी है वेव्ज इंट्रिजूसिंग ट्रिप्लिट प्लस दो रिफ्रिजरेटर्स की गुझाईश वाला फास्ट कूलिंग सिस्टम फ्रीज करे मिंटों में